ओम गण श्री महागणेशाय नमः। राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, इस साल का आखिरी सूर्य ग्रहण 4 दिसंबर मार्गशीर्ष अमावस्या पर लगने जा रहा है। शास्त्रों में सूर्य ग्रहण का विशेष महत्व बताया गया है। ग्रहण को अशुभ घटना के तौर पर देखा जाता है। यही वजह है कि इस दौरान पूजा पाठ व शुभ कार्य नहीं किए जाते। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार सूर्य ग्रहण के दौरान सूर्य पीड़ित हो जाते हैं, जिस कारण सूर्य की शुभता में कमी आ जाती है। यह एक पूर्ण सूर्य ग्रहण होगा, जो भारतीय समय के अनुसार 4 दिसंबर की सुबह ग्यारह बजकर पाँच मिनट पर शुरू होगा और दोपहर तीन बजकर सात मिनट पर समाप्त होगा। दोस्तों, यह सूर्य ग्रहण भारत में आंशिक रूप से दिखाई देगा, इसलिए इस सूर्य ग्रहण के सूतक भारत में मान्य नहीं होंगे। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार सूर्य ग्रहण दिखाई दे या ना दे, फिर भी उसका असर सभी राशियों पर अवश्य ही पड़ता है। और इस बार का सूर्य ग्रहण तो बहुत ही ज्यादा खास है, क्योंकि इस बार जब सूर्य ग्रहण लगेगा तब शनिवार और अमावस्या का दिन होगा। शनि अमावस्या के दिन सूर्य ग्रहण लगने से इसका प्रभाव और अधिक बढ़ गया है, क्योंकि शनि देव सूर्य देव के पुत्र हैं। आइए दोस्तों, आज की इस वीडियो में जानते हैं कि इस भयानक सूर्य ग्रहण का हम सभी की राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा और सूर्य ग्रहण के नकारात्मक प्रभाव से बचने के लिए किस राशि के जातकों को क्या उपाय करना चाहिए जिससे सूर्य ग्रहण का अशुभ प्रभाव हमारे जीवन पर ना पड़े। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। यह सूर्य ग्रहण आपके आठवें स्थान पर लगेगा। जन्म पत्रिका में आठवें स्थान का संबंध आपकी आयु से है, लिहाजा सूर्य का यह ग्रहण आपकी आयु पर लगेगा। आपके स्वास्थ्य में कुछ उतार चढ़ाव हो सकते हैं। सूर्य ग्रहण के अशुभ प्रभावों से बचने के लिए काली गाय या बड़े भाई की सेवा करनी चाहिए। आप काली गाय को नियमित 21 दिनों तक भोजन कराएं। वृष राशि, यह सूर्य ग्रहण आपके सातवें स्थान पर लगेगा। जन्म पत्रिका में सातवें स्थान का संबंध जीवन साथी से होता है, लिहाजा जीवन साथी से आपके संबंधों पर सूर्य का यह ग्रहण लगेगा। जीवन साथी के साथ कुछ अनबन हो सकती है, अतः इस ग्रहण के अशुभ प्रभाव से बचने के लिए भोजन करने से पहले एक रोटी के टुकड़े की अग्नि में आहुति देनी चाहिए। यानी कि आप गैस जलाएं और गैस जलती हुई गैस पर अपनी रोटी में से एक टुकड़ा तोड़कर रख दें।
मिथुन राशि, यह सूर्य ग्रहण आपके छठे स्थान पर लगेगा। जन्म पत्रिका में छठे स्थान का संबंध स्वास्थ्य, शत्रु और मित्र से होता है। अतः आपके स्वास्थ्य, शत्रु और मित्रों पर सूर्य का यह ग्रहण लगेगा। इस दौरान शत्रु आप पर हावी होने की कोशिश कर सकते हैं। संभल कर रहें, दोस्तों का साथ बनाए रखें। साथ ही इस ग्रहण के प्रभावों से बचने के लिए कुत्ते को रोटी खिलानी चाहिए। यह रोटी आपको सूर्यास्त के बाद खिलानी है। कर्क राशि, यह सूर्य ग्रहण आपके पांचवें स्थान पर लगेगा। जन्म पत्रिका में पांचवें स्थान का संबंध विद्या, गुरु, संतान और विवेक से है। साथ ही रोमांच आदि विषयों से भी है। अतः आपकी इन सब स्थितियों पर सूर्य का ग्रहण लगेगा। ग्रहण के अशुभ प्रभावों से बचने के लिए पक्षियों को दाना डालना चाहिए। सिंह राशि, सूर्य ग्रहण आपके चौथे स्थान पर लगेगा। जन्म पत्रिका में चौथे स्थान का संबंध माता, भूमि, भवन और वाहन से है। सूर्य का यह ग्रहण माता के साथ आपके संबंधों पर और भूमि, भवन और वाहन पर लगेगा। इस दौरान किसी काम में आपको माता के सहयोग पाने के लिए थोड़ी अधिक मेहनत करनी पड़ सकती है। अतः इस ग्रहण के अशुभ प्रभावों से बचने के लिए आपको किसी जरूरतमंद व्यक्ति को भोजन कराना चाहिए। कन्या राशि, यह सूर्य ग्रहण आपके तीसरे स्थान पर लगेगा। जन्म पत्रिका में तीसरा स्थान भाई बहनों से संबंध रखता है। भाई बहनों के साथ आपके रिश्ते पर यह ग्रहण लगेगा, इसलिए भाई बहनों के साथ आपके रिश्ते में थोड़ी सी खटास आ सकती है। अतः इस ग्रहण के अशुभ प्रभाव से बचने के लिए धार्मिक कार्यों में अपना सहयोग देना चाहिए और किसी के गलत कार्यों में उसका साथ देने से बचना चाहिए। तुला राशि, यह सूर्य ग्रहण आपके दूसरे स्थान पर लगेगा। जन्म पत्रिका में दूसरा स्थान धन से संबंध रखता है, अतः आपके धन या आर्थिक स्थिति पर यह ग्रहण लगेगा। आपको आर्थिक रूप से कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। सूर्य ग्रहण के अशुभ प्रभावों से बचने के लिए नारियल, नारियल का तेल या कुछ बादाम मंदिर या किसी धर्म स्थल पर दान करना चाहिए। वृश्चिक राशि, यह सूर्य ग्रहण आपके पहले स्थान पर लगेगा। जन्म पत्रिका में पहला स्थान स्वयं का स्थान होता है, शरीर का स्थान होता है। अतः यह ग्रहण स्वयं आप पर और आपके शरीर पर लगेगा।
इसलिए आपको ऊर्जा की कमी महसूस हो सकती है। इस ग्रहण के अशुभ प्रभाव से बचने के लिए सूर्य देव को जल चढ़ाना चाहिए। इससे आपके कार्यों में आ रही बाधा दूर होगी और सूर्य देव की कृपा से सूर्य ग्रहण के अशुभ प्रभाव दूर हो जाएंगे। धनु राशि, यह सूर्य ग्रहण आपके बारहवें स्थान पर लगेगा। जन्म पत्रिका में बारहवें स्थान का संबंध शैया सुख से होता है, आपके खर्चों से है। लिहाजा आपके शैया सुख और आपके खर्चों पर यह ग्रहण लगेगा। आपको शैया सुख पाने में मुश्किल होगी और खर्चों में भी बढ़त होगी। इस ग्रहण की अशुभता से बचने के लिए आपको अपने घर की खिड़की, दरवाजे खुले रखने चाहिए और उचित मात्रा में रोशनी रखनी चाहिए। मकर राशि, यह सूर्य ग्रहण आपके ग्यारहवें स्थान पर लगेगा। जन्मपत्रिका में ग्यारहवें स्थान का संबंध आमदनी से और कामना पूर्ति से होता है। इस ग्रहण का असर आपकी आमदनी और आपकी इच्छाओं पर होगा। किसी इच्छा की पूर्ति करने में परेशानी आ सकती है। अतः सूर्य ग्रहण के अशुभ प्रभावों से बचने के लिए सूर्य ग्रहण की रात को सोते समय अपने सिरहाने पर पांच मूली और पांच बादाम रखकर सोएं और अगले दिन उन्हें किसी मंदिर या धर्म स्थल में दान कर दें। कुंभ राशि, यह सूर्य ग्रहण आपके दसवें स्थान पर लगेगा। जन्मपत्रिका में दसवें स्थान का संबंध आपके और पिता के करियर की सफलता से संबंध रखता है। लिहाजा इस ग्रहण का प्रभाव आपके खुद के और आपके पिता के करियर के ऊपर रहेगा। आपको अपने करियर के डिसीजन लेने में कुछ दिक्कतें आ सकती हैं। इस ग्रहण के प्रभाव से बचने के लिए आप सफेद या शरबती रंग की टोपी या पगड़ी सिर पर पहनें। मीन राशि, यह सूर्य ग्रहण आपके नवें स्थान पर लगेगा। जन्मपत्रिका में नवा स्थान भाग्य से संबंध रखता है, इसलिए आपके भाग्य या किस्मत पर यह ग्रहण लगेगा। इस दौरान आपकी किस्मत आपका पूरी तरह से साथ नहीं दे पाएगी। अपने भाग्य को ग्रहण के दुष्प्रभाव से बचाने के लिए आपको मंदिर में गुड़ का दान करना चाहिए। दोस्तों, ग्रहण के दुष्प्रभाव से बचने के लिए अपनी राशि के अनुसार इन उपायों को अवश्य ही करें। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज लाइक करें, हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe.